बिहार बोर्ड मेट्रिक परिक्षा के लिए समाजिक विग्याउन का बहुं थी महत्पून अब्जेक्टिव प्रशन दुस्तों आप इस वीडियो को अन तक जरूर देखें तो पहला प्रशन है बिहार में कितने परतिसत छेत्र में खेती की जाती है तो 60 परतिसत छेत्र में खेती की जाती है अगला प्रशन है बिहार की कितनी परतिसत जन संख्या क्रीशी कार्य में लगी हुई है तो 80 परतिसत ओप्सन नमर को यानि ए सही है अगला प्रशन है इन में से कौन गन्न उत्पादक जिला नहीं है तो आपका जगा मुझपरपूर में गन्न उत्पादन नहीं होता है अगला प्रशन है बिहार के जूट उत्पादन में गिरावट हो रही है गिरावट हो रही है यानि कि कमी हो रही है अगला प्रशन है तमाकू उत्पादन छेत्र है तो आपका दियारा छेत्र आपका दियारा छेत्र अगला प्रशन है कोसी नदी घाटी परियोजन का आरम हुआ कोसी नदी घाटी परियोजन का आरम हुआ तो 1954 में कोसी नदी घाटी परियोजन का आरम हुआ अपका नमर गोयनिदी सही है अगला प्रशन है बिहार में नहरों दोरा सारवधिक सिचाई किस जीले में होती है तो रोतास जीले में उप्शन नमर को ए सही है अगला प्रशन है बिहार में बिहार में कूल कितने अधी सुचित छेतर में वन का विस्तार है तो अप्शन नमर ए बिलकुल सही है 6344 किलो मीटर अप्शन नमर को यनि ए सही है अगला प्रशन है कूवे सुवर अस्तान किस जीले में इस्तित है तो दरभंगा में अप्शन नमर को सही है अगला प्रशन है कावर जील इस्तित है तो बेगू सराय में अगला प्रशन है संजय गांधी जैविक उद्धान किस नगर में इस्तित है तो प्टना में अप्शन नमर को यनि डी सही है प्टना में अगला प्रशन है बिहार में खनीज तेल मिलने की समभाव ना आये है बिहार में खनीज तेल मिलने की समभाव ना आये है तो अप्शन नमर को यनि डी बिल्कुल सही है गंगा के द्रोनी में चूना पत्थर का उप्योग मुखी रूप से किस उद्योग में होता है तो सिमेंट उद्योग में अप्शन नमर को सही है अगला प्रस्ण है पाइराइट खनीज है और धात्विक उप्शन नमर को सही है अगला प्रस्ण है बिहार के सोन आयक्स से प्रती टन सूध सोन प्राप्त होता है तो उप्शन नमर को बिल्कुल सही है 0.1 से 0.6 गरम उप्शन नमर को सही है अगला प्रस्ण है कहलगों तापिये बिद्दूत पर्योजन किस जीले में अवस्तित है कहलगों तापिये बिद्दूत पर्योजन किस जीले में अश्तित है तो भागलपुर में उप्शन नमर को सही है अगला प्रस्ण है केंटी तापिये बिद्दूत पर्योजन किस जीले में अश्तित है कंटी ताप ये विद्दूत प्रियोजना किस जीले मिश्ती था तो मुझा परपुर में आपसन नमर सी सही है यानि घो समिधान प्ररूप समिती के अध्यक्ष कौन थे तो इस प्रश्न का उत्तरों जगापका आपसन नमर ए बिल्कुल सही है अगला प्रस्न है भारतिये राश्टिये कॉंग्रेस के संस्थापक कौन थे तो इस प्रश्न का उत्तरों जगापका आपसन नमर सी बिल्कुल सही है अगला प्रस्न है आपका भारतिये सम्भिधान की आठवी अनुसूची में क्या वर्नित है भारतिये सम्भिधान की आठवी अनुसूची में क्या वर्नित है तो इस प्रश्न का उत्तरों जगापका आपसन नमर ए बिल्कुल सही है भासाओं की सूची भारतिये सम्भिधान की आठवी अनुसूची में क्या है भासाओं की सूची और टोटल भासा 22 भासा है तो चलते हैं अगले प्रश्णी क्यों प्रश्ण है इस समय भारत में कौन सी दलिये विवस्था मौजूद है तो अप्शन नमर C बिल्कुल से यह बहु दलिये विवस्था है अगला प्रश्ण है सुचना का अधिकार कानून कब लागू हुआ तो इस प्रश्णी का उत्तरों जागा आपका अप्शन नमर C बिल्कुल से है सुचना का अधिकार कानून कब लागू हुआ तो इस प्रश्णी का उत्तरों जागा आपका अप्शन नमर B बिल्कुल से है 1885 इस वी में अगला प्रश्ण है राज पूर्म गठन आयोग की अस्थापना कब हुआ तो 1956 इस वी में उप्शन नमर C सही है अगरा प्रश्ण है सैयुक्त राज श्रेंग की अस्थापना कब हुआ तो इस प्रश्णी का उत्तरों जागा आपका अप्शन नमर B बिल्कुल से है 1945 इस वी में सैयुक्त राज श्रेंग की अस्थापना कब हुआ है 1945 इस वी में अगर आपको डेट सहीत पूछ दिया जाए तो क्या करिएगा 24 अक्टूबर 1945 लगाईएगा अगला प्रश्ण है सार्क का मुख्याले कहा है सार्क का मुख्याले कहा है तो काटमांडू में ओप्शन नमर C बिल्कुल सही है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका option number B बिर्कुल सही है 1974 इस वी में भारत में पहला परवानुप्रिक्षन कब हुआ 1974 इस वी में option number B सही है अगला प्रस्ण है पंचाज समीती का प्रमुख कौन होता है पंचाज समीती का प्रमुख कौन होता है तो पंचाज प्रमुख option number D सही है अगला प्रस्णा आपका 2015 के बिधान सवाच चुनाव के बाद बिहार में किस दल ने सरकार बनाई तो इस प्रस्ण का उत्तर जगापका ओप्सन नमर डी इनमें सभी ने जनता दल यू राष्टिय जनता दल और कंग्रेस सभी ने बनाई अगला प्रस्णा है सुचना अधिकार किस वर्ष लागो हुआ तो वर्ष 2005 में लागो हुआ सुचना का अधिकार अगला प्रस्णा है एमनेस्टिक इंटरनेशनल किस्से समन्दीत है तो इस प्रस्ण का अधिकार से समन्दीत है अगला प्रस्णा है कॉंग्रेस का विवाजन किस वर्ष हुआ तो इस प्रस्ण का अत्रों जागाप का 1979 इस वी में हुआ कॉंग्रेस का विवाजन कब हुआ 1979 इस वी में ओप्शन नमर बी सही है अगला प्रस्णा है विश सुत्री कारिक्रम किस परधान मंत्री से समन्दीत है विश सुत्री कारिक्रम किस परधान मंत्री से समन्दीत है तो इस प्रश्निक का उत्र जाएगा आपका इंद्रा गंधी, ओप्सन नम्मर B सही है, इंद्रा गंधी से समंदित है विश्चुत्री कारिक्रम, अगला प्रश्न है, किस समिधान संसोधन के दुआरा पंचायतों में महिलाओ को आरक्षन प्रदान किया गया, प्रश्न एक प्रश्न एक अगला प्रश्न है आपका, भारतिये रच्चुत्री कारिक्रम, अगला प्रश्न है विश्चुत्री का अगला प्रश्न है, भारतिये रच्च्चिये कंग्रेस के संस्थापक कौन थे, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका, अगला प्रश्न है, भारत में बित्याई वर्स होता है, एक अप्रेल से 31 मार्श तक, भारत में बित्याई वर्स होता है, एक अप्रेल से 31 मार्श तक, अगला प्रश्न है, भारत में कुल कितने राज्य है, तो 28 हो जाएगा, अगला प्रश्न है, निम्न लिखीत में कौन सा एक मानवा अधिकार संगठन है, तो ओप्शन नमर बी बिल्कुल चाहिए, एमनेस्टी इंटरनेशनल, मानवा अधिकार से समन्दीत है, अगला प्रश्न है, निम्न लिखीत में से कौन सा देश सार्ख का सदस्य है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, आपका ओप्शन नमर डी, बिल्कुल चाहिए, भारत, अगला प्रश्न है, योजना आयोक की अस्थापन कब हुई, तो 1950 में, योजना आयोक की अस्थापन कब हुआ था, 1950 में, उप्शन नमर ए, सही है, अगला प्रश्न है आपका, किस देश ने सुरक्षा परिशद में, निसेद अधिकार का स्वारवधिक वार पर्योग किया, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जागा, आपका चीन ने, उप्शन नमर डी, सही है, अगला प्रश्न है, योजना आयोग को भांग कर कौन सा आयोग बना, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जागा, आपका, निती आयोग बना, उप्शन नमर ए, सही है, निती आयोग बना, अगला प्रश्न है, ब्यहार विधान सभा में कितने निर्वाची सदस्य है, ब्यहार विधान सभा में कितने निर्वाची सदस्य है, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जागा, आपका, उप्शन नमर बी, बिलकुल सही है, 243, ब्यहार विधान सभा में कितने निर्वाची सदस प्रश्ण है शिक्कीम भारत का हिस्षा कब बना तो 1975 में शिक्कीम भारत का हिस्षा बना अगला प्रश्ण है आपका निम्दलिखीत में से किस देश ने खूले द्वार की निती अपनाई तो चीन ने ओप्शन नमर डी सही है अगला प्रश्ण है आपका तसकन समझवता पर कब हस्थाक्षर हुआ था तो 1966 इस वी में हुआ था तसकन समझवता पर हस्थाक्षर अप्शन नमर ए सही है अगला प्रश्ण है आपका भारतिय समिधान के किस अनुछेद में नियाई का लोकन की सक्ति अंत्रनिहित है तो इस प्रश्ण का उत्तर जाएगा आपका आपका अप्शन नमर सी बिल्कुल सही है अनुछेद 72 अगला प्रश्ण है बिहार में शंपूर्ण क्रांती का नेत्वर किस ने किया तो इस प्रश्ण का उत्तर जाएगा आपका जय प्रकास नरायन ने अप्शन नमर डी सही है अगला प्रश्ण है भारतिय जनता पार्टी की अस्थापना कब हुई तो इस प्रश्ण का उत्तर जाएगा आपका उप्शन नमर सी सही है अगला प्रश्ण है प्रश्ण के लिए प्रथम अंतराष्टिय सम्मेलन का हुआ था प्रश्ण के लिए प्रथम अंतराष्टिय सम्मेलन का हुआ था तो रियो डी जेरोनिया ओप्शन नमर बी बिल्कुल सही है प्रश्ण है शिक्कीम भारत का सहवर्ती राज कब बना तो इस प्रश्ण का उत्तर जाएगा 1975 इस्वी में बना अगला प्रश्ण है राज पूर्ण गठन आयो क्या स्थापना कब हुई तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका 1953 इस्वी में अगला प्रश्ण है छेत्रवाद का एक कूपरी नाम है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका अलगावाद अगला प्रश्ण है सेंग्यवादी ब्यवस्था का सर्वोच्तम उधारन है तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका अमेरीका अप्शन नमर डी सही है अगला प्रश्ण है भारत में कारी पालिका का सम्विधानिक प्रमुख कौन है तो प्रधान मंत्री ओप्शन नमर बी सही है अगला प्रश्ण है दस्षक सार्ख की अस्थापम कब हुई तो इस प्रश्ण का उत्तर हो जाएगा आपका 1985 में ऑप्शन नमर बी सही है अगला प्रश्ण आपका 11.9.2008 को निमन लिखीत मेंसे कौन सी धटना घटी तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नमर डी इन मेंसे कोई नहीं अगला प्रस्ण है निम्न लिखीत में से कौन एक गुट निर्पेक्च अंदावलान के जनक नहीं थे तो इस प्रस्ण का उत्तरों जगापका ओप्शन नमबर B विर्कुल से आरफाथ अगला प्रस्ण है मेक मोहन रेखा क्या है तो इस प्रस्ण का उत्तरों जगापका ओप्शन नमबर C बिल्कुल से है भारत एवम चीन के बीच सीम रेखा मेक मोहन रेखा क्या है भारत एवं चीन के बीच सीम रेखा उप्शन नमर सी सही है अगला प्रस्ण आपका किस ने दुई राश्ट सिधान्त का परतिपादन किया तो इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा आपका जिन्न उप्शन नमर सी जिन्न ने दुई राश्ट सिधान्त का परतिपादन किया था जिन्न अगला प्रस्ण है क्यूबा संकट किस वर्ष उत्पन हुआ तो इस प्रस्ण का उत्तर जागा आपका उप्शन नमर सी बिल्कुत सही है 1962 इस वी में उप्शन नमर सी सही है अगला प्रस्ण है राश्टिये विकास परिशद का गठन कब हुआ था तो 1952 इस वी में option number C बिल्कुल चाही है अगला प्रस्ण है गरीवी हटाओ का नारा किस ने दिया था तो option number C बिल्कुल चाही है इंद्रा गण्धी ने अगला प्रस्ण है भारत के प्रत्थम उप्राश्ट्पति कौन थे भारत के प्रत्थम उप्राश्ट्पति कौन थे तो इस प्रश्णिक का उत्तर जगापका option number C बिल्कुल सही है डॉक्टर जाखिर हुसेन भारत के प्रत्थम उप्राश्ट्पति कौन थे डॉक्टर जाखिर हुसेन ये मुसलिम था और अगर पुझ दिया जाए तो इस प् किस परधान मंत्री ने मंडल आयो किसी पारिशों का लागू किया तो इस प्रश्न का उत्तरों जगापका पीवी सिंग प्रश्न है किस परधान मंत्री ने मंडल आयो किसी पारिशों का लागू किया तो इस प्रश्न का उत्तरों जगापका उप्सान नमर ए बिलकुल चाहिए वीपी सिंग अगला प्रश्न है बिहार की पहली महला मुख्यमंत्री कौन थी तो रावरी देवी थी बिहार की पहली महला मुख्यमंत्री तो दोस्तों ये 50 अतिम अत्पुन अब्जेक्टि प्रस्न थे जो कि आपको पोलिटिकल साइंस में पूछे जा सकते हैं अगर आप यहां तक देखते हुए आये हैं तो आप अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें और कोमेंट करें